प्यारे दोस्तों, ULTIMATE GYAN में आपका हार्दिक स्वागत है। जय माता दी। बिना कुछ किए ही शत्रु स्वयं ही परास्त हो जाए, क्या ऐसा हो सकता है? दोस्तों, सुनकर बड़ा आश्चर्य लगता है। भूख लगती है तो बिना खाना खाए भूख शांत नहीं होती। प्यास लगती है तो बिना पानी पिए प्यास नहीं बुझती। फिर बिना कुछ किए ही शत्रु स्वयं ही परास्त हो जाए, ऐसा कैसे हो सकता है? हम बताएंगे आपको। दोस्तों, हम आपको स्मरण करा दें कि शक्तियां कहां से आती हैं। दोस्तों, शक्तिहीन व्यक्ति कभी भी दुनिया में जीवित रहना नहीं चाहता, रहता भी है तो जीने नहीं दिया जाता। और शक्तिशाली पुरुष स्वाभिमान के साथ जीता है। पर ये शक्तियां आती कहां से हैं? दोस्तों, जब हम पूजा पाठ करते हैं तब हमारे देवों में शक्तियां प्रबल होने लगती हैं। इसी प्रकार जब हम दीप जलाते हैं और भोग लगाते हैं तो अपने पितृदेवों में शक्तियां बढ़ने लग जाती हैं और पितृदेव हमारी सदा रक्षा करते हैं। इसी प्रकार का बल बार-बार जब हम स्मरण करते हैं अपने देवों का, तो हमारे देवों का बल बढ़ता रहता है और वे सदा हमारी सहायता करते रहते हैं। दोस्तों, अब हम बताएंगे आपको, हमने जो बताया कि शक्तिहीन पुरुष कैसे जीता है। शक्तिहीन पुरुष किसी का मुकाबला करने में जब सामर्थ्य ही नहीं तो जीता किस प्रकार है। आपके शत्रु को यदि बिना कुछ किए ही शक्तिहीन बना दिया जाए तब आपका शत्रु स्वयं ही समाप्त हो जाएगा। कैसे होगा ये सब? जिस प्रकार से बार-बार स्मरण करने से देवों में शक्तियां आती हैं, इसी प्रकार से दोस्तों जब आप अपने शत्रु का बार-बार नाम लेते हैं, किसी के सामने उसका जिक्र करते हैं, किस प्रकार से अपने शत्रु को परास्त करें उसका बार-बार चिंतन करते हैं, तो दोस्तों आपके शत्रु की शक्तियां बढ़नी शुरू हो जाती हैं।
बस दोस्तों, आपने केवल यही ध्यान रखना है कि आपके शत्रु का नाम आपकी जुबान पर ना आए। दोस्तों, आप एक महीना इस प्रयोग को करके देखिए, आपका शत्रु इतना निर्बल होने लगेगा कि आप स्वयं कहेंगे कि ये क्या हो गया। पर आप अपने मुख से तो उसका नाम नहीं लेंगे, लेकिन आपके मस्तिष्क में, मन में उनका विचार जरूर आता रहेगा। अब आप कहेंगे कि इस मन के विचार को कैसे बदलेंगे। दोस्तों, जब आप अपने मुख से उनका नाम लेना बंद कर देंगे, तब एक सप्ताह बाद ही आप देखना कि आपके मन से भी वो विचार गायब होने लगेंगे। और यदि फिर भी कोई विचार आपके मस्तिष्क में पैदा होता है तो आप थोड़ा ध्यान अपना पूजा पाठ में लगाइए, स्वाध्याय में लगाइए, अपने कार्य करने की शैली इस प्रकार बनाइए कि आप व्यस्त रहें, आप अपने बच्चों में मन लगाइए, आप दूसरे मनोरंजन के कार्य में मन लगाइए, किसी भी प्रकार का आप कोई भी तरीका चुन सकते हैं। बस ये तरीका चुनने के बाद आपके मस्तिष्क से भी उसका नाम निकलने लगेगा। मुख पर तो आप स्वयं ही काबू कर लेंगे। अब देखना दोस्तों, एक महीने के पश्चात यदि आपका शत्रु आपके आसपास से भी गुजरता है या दूर से गुजरता है तो आप देखना वो आपसे नजर मिलाने की हिम्मत नहीं करेगा। दोस्तों, इस प्रकार का यह प्रयोग है कि आपको bina kuch kiye ही आपके शत्रु को prast कर देगा और आप अपने जीवन को सदा के लिए खुशहाल बना लेंगे। तो करके देखना दोस्तों, यह प्रयोग अचूक प्रयोग है ये। तो कैसा लगता है दोस्तों आपको अपना यह प्रोग्राम? यदि आपको पसंद आता है तो आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।